गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम पेज संख्या 12 पे चर्चा करेंगे। तो आइए यहाँ पे, जो कि आपका पेज संख्या 12 है, यहाँ पे हम देखेंगे अ और आ की मात्रा, ठीक है। अ की कोई मात्रा नहीं होती है और आ की मात्रा के लिए हमें खड़ी पाई यानी कि पूर्ण विराम का चिन्ह लगाते हैं। अब यहाँ पे हमें करना क्या है, उच्चारण करते हुए रंग भरिए। उच्चारण का मतलब होता है प्रोनाउंसिएशन, यानी कि बोलना। तो बोलते हुए आपको रंग भरना है। जैसे ये है अ, तो अ अ अ, ठीक है, बोलते हुए आपको इसमें पूरा कलर कर देना है, ठीक है। अ की मात्रा नहीं होती है। अब यहाँ देखिए, चित्र देखकर नाम बोलिए और लिखिए। अब हमें देखना है कि ये जो चित्र है किस चीज़ का चित्र है। तो ये होगा भवन। भवन मतलब इमारत या बड़ी कोई घर जो हो उसे हम भवन कहते हैं। तो भ व न, इसे पेंसिल से लिखिए, व न, भ व न, भवन, ठीक है। अब हमें इस चित्र को पहचानना है। ध्यान से देखिए और बताइए कि यह कौन सा चित्र है, किस चीज़ का चित्र है, क्या आप बता सकते हैं? बिल्कुल सही, मटर, यानी कि यहाँ है म, इसके बाद लिखेंगे ट और र। चलिए हम यहाँ पे लिख करके थोड़ा सा देखते हैं। हालांकि माउस से लिखना थोड़ी सी समस्या है, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ। म के बाद यहाँ हम लिखेंगे ट, यहाँ पे र, मटर, ठीक है, और लाइन खींचेंगे। इसके बाद यहाँ पे क्या आप बता सकते हैं कि किस चीज़ का चित्र है? आपने बेनियन ट्री का नाम सुना होगा, जिसे हिंदी में कहते हैं बरगद का पेड़। तो ये होगा बरगद, ब र ग द। तो आइए देखते हैं, यह है ब र ग द, बरगद। इसके बाद आगे आते हैं यहाँ पे, ये किस चीज़ का चित्र है? आप अपने आसपास घर के बाहर देख सकते हैं, इस तरह के पेड़ बहुत लगे हुए हैं। बिल्कुल सही, ये है कटहल, क लिखा हुआ है। अब हम क्या करेंगे, क ट ह, ल, ठीक है, और ऊपर में शिरोरेखा, कटहल, ठीक है। राइटिंग थोड़ी ख़राब बन रही है क्योंकि मैं माउस से लिखने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर भी लिख लेंगे भवन। चलिए इसको भी हम पूरी तरीके से लिख ही लेते हैं, भवन। तो हमने क्या किया, भवन, मटर, बरगद, कटहल, ठीक है। अब यहाँ पे हमें शब्द बनाना है। जैसा कि ध्यान दीजिए, ये क्या है, एक अक्षर है, यानी कि वर्ण है, ठीक है। ये भी एक अक्षर है, यानी अक्षर और वर्ण दोनों एक ही होते हैं, ठीक है। अक्षर को ही वर्ण कहा जाता है। तो ये भी क्या है, एक अक्षर है, अक्षर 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 अक्षर, ठीक है। लेकिन इन अक्षरों को मिला करके यहाँ एक शब्द बनाया गया जिसे कहते हैं वर्ड। जैसे देखिए, म, यहाँ से ले लिया म, यहाँ से ग, यहाँ से र, तो ये क्या हो गया, मगर, मगर, ठीक है। तो ये एक शब्द बन गया। उसी तरीके से हमको यहाँ से ये लेना है, यहाँ से ये और यहाँ से ये, और यहाँ पे लिखना है। तो चलिए आप लिख करके दिखाइए मुझे, मैं भी लिखता हूँ, आप भी मेरे साथ साथ लिखिए, ठीक है। यहाँ हम क्या लिखेंगे, म, इसके बाद ये वाला ट को यहाँ लिख देंगे, ये वाले र को यहाँ ऐसे लिखेंगे, और ऊपर में लाइन खींचना ज़रूरी है। इस लाइन को कहते हैं शिरोरेखा। इससे ये समझ आता है कि ये जो तीनों है अलग-अलग अक्षर नहीं है, बल्कि तीनों अक्षर मिलकर हमने एक नया शब्द बनाया है। अब यहाँ पे लिखेंगे, यहाँ क्या लिखेंगे, म ह ल, महल। तो आप भी लिखिए और मैं भी लिखता हूँ। यहाँ लिखेंगे म ह ल, महल, ठीक है। तो एक बात आपने ध्यान दिया होगा बच्चों कि वो शब्द जिसका कोई मात्रा नहीं है, जिसमें कोई मात्रा नहीं है, यानी कि वो शब्द जो बिना किसी मात्रा के बनी हुई है, वो शब्द हमने लिखा है यहाँ पे, भवन, मटर, बरगद, कटहल। इसमें कोई मात्रा का इस्तेमाल नहीं हुआ है। आगे फिर मगर, मटर और महल, इसमें भी कोई मात्रा का इस्तेमाल नहीं हुआ है, ठीक है। अब इसको देखने के बाद आप यहाँ पे आ जाइए।
ये है अ और इसके यहाँ पे लगाया गया है खड़ी पाई, यानी कि पूर्ण विराम का चिन्ह, यानी कि इसे कह सकते हैं हम आ की मात्रा। आ की मात्रा के लिए यही वाला चिन्ह का इस्तेमाल किया जाता है, आ की मात्रा, ठीक है। बोलिए और मात्रा लगाइए, यानी कि बोलते जाना है और मात्रा लगाते जाना है। कौन सा मात्रा लगाएंगे? आ की मात्रा, ठीक है। तो आइए देखते हैं, र में आ की मात्रा लगाइए। ये हमने लगाया र में आ की मात्रा, ठीक है। ये थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, मैं इसको मिटा देता हूँ, माउस से लिखने में थोड़ी सी समस्या आ रही है। यहाँ से पेन ले लेते हैं और उसके बाद हम यहाँ से, ठीक है, ये हो गया र में आ की मात्रा राघव। अब यहाँ पे म है, म में आ की मात्रा लगाना है, ठीक है, और उसके बाद पढ़ के देखेंगे कि क्या है। अब यहाँ म है, म में हम आ की मात्रा लगाएंगे और ऊपर में शिरोरेखा। ये क्या हो गया? माधव माधव, ठीक है। पेंसिल से आप सावधानी से लगाइएगा क्योंकि माउस से मैं कर रहा हूँ तो थोड़ी सी समस्या आ रही है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ हम करेंगे फिर से आ की मात्रा, द में आ की मात्रा दा, द में आ की मात्रा दा, और ऊपर से शिरोरेखा खींचना नहीं भूलना है, दादा, ठीक है। यहाँ पे भी आ की मात्रा आप लगाइए और यहाँ भी देखिए ऐसे म में आ की मात्रा ऐसे, और हम ऊपर में ऐसे शिरोरेखा खींचेंगे तो मा मा मामा, ठीक है। एक बार फिर पढ़ते हैं, राघव राघव, माधव माधव, दादा दादा, मामा मामा। यानी कि इन चारों शब्दों में हमने आ की मात्रा लगाई है। आ की मात्रा यानी कि ये निशान, ये चिन्ह, ठीक है, एक खड़ी पाई कह सकते हैं या पूर्ण विराम का चिन्ह कह सकते हैं, इसी को लेकर के हमने लगाया है। और क्या उच्चारण है हमने देखा है। अब आगे देखते हैं, ना च नाच, यानी कि इन दोनों वर्णों को लेके एक शब्द हमने बनाया है। दूसरा शब्द बनाएंगे नाग नाग। चलिए लिखते हैं यहाँ पे ना ग नाग, यानी कि मैंने यहाँ से ना लिया, यहाँ से ग लिया, नाग नाग, ठीक है। अब ये देखते हैं ना म नाम, ठीक है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से ऐसे ना म, ठीक है? यानी कि यहाँ से ना, यहाँ से म, नाम नाम, ठीक है? तो इस तरीके से हमने पेज संख्या 12 इस पे अ और आ की मात्रा, इस पे हमने चर्चा की और मैंने बताया कि अ की कोई मात्रा नहीं होती, बल्कि यह हर व्यंजन में छिपा हुआ रहता है, जबकि अ अलग है, आ आ में मात्रा होती है। आ की मात्रा यानी कि एक खड़ी पाई, यानी कि एक लकीर हम खींचे तो वही आ की मात्रा का चिन्ह होता है। किसी भी व्यंजन के साथ लगा करके उसका स्वरूप बदल देता है। जैसे ये देखिए, र, र में आ की मात्रा रा, घ व राघव, म, म में आ की मात्रा मा। अब ध्यान दीजिए, म, म में आ की मात्रा मा, यानी कि हम मात्रा लगाने के बाद अंत में आ शब्द ही आएगा। आ की मात्रा लगाएंगे तो अंत में आ ही आएगा। जैसे देखिए, म में आ की मात्रा लगाए तो क्या आ रहा है? मा, अंत में क्या आ रहा है? आ, है ना? तो माधव माधव, दादा मामा, नाच नाच, नाग नाग, नाम नाम। तो इसको अपने इसी पुस्तक में कर लेना है, ठीक है? तो आज के लिए बस इतना ही।